हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं परमानेंट सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब के बारे में, जो कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन अंतरिक्ष विभाग इसरो की तरफ से जारी की गई है। सैलरी की यदि हम बात करें तो सैलरी सातवें वेतन आयोग के अनुसार दे होगी। 25,500 से लेकर 81,100 तक सैलरी रहने वाली है। बाकी जो है पूरा नोटिफिकेशन में चेक करेंगे अलग अलग पदों पर जहां पर आप आवेदन कर सकते हैं। अंत तक वीडियो के बने रहें। आयु सीमा में छूट जो है अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के विद्यार्थियों को दी ही जाएगी। सैलरी के साथ में नई पेंशन योजना भी जो है शामिल की जाएगी, जो भी नियुक्त कर्मचारी होंगे। और बाकी जो है जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट्स के नियमों के अकॉर्डिंग जो अलाउंसेस रहते हैं वो तो रहेंगे ही। चलिए देख लेते हैं कैसे आवेदन करना है, कौन-कौन से पदों पर वैकेंसी जारी की गई है जहां आप आवेदन कर सकते हैं। काफ़ी पदों पर वैकेंसी है, लेकिन यहां पर जो मेरे सब्सक्राइबर हैं वो आवेदन कर सकते हैं, केवल उन्हीं पदों की बात करेंगे। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन अंतरिक्ष विभाग इसरो की ऑफिशियल वेबसाइट है और यहाँ पर रिक्रूटमेंट नोटिस में सबसे ऊपर का जो विज्ञापन है जो कि 23 अक्टूबर 2024 लास्ट डेट है। अब चलिए देख लेते हैं कौन-कौन आवेदन कर सकता है। सबसे पहले जिस पद की हम बात करेंगे वो सहायक राजभाषा का पद है। बिल्कुल परमानेंट सेंट्रल गवर्नमेंट वैकेंसी है ये। इसमें जो है आवेदन कर सकते हैं अगर आपने ग्रेजुएशन 60% अंकों के साथ हासिल किया है और आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। इन्होंने लिख दिया है एक पूर्व आवश्यक शर्त के साथ ही स्नातक डिग्री निर्धारित समय के भीतर यानी पाठ्यक्रम की अवधि के भीतर जो है पूरी की गई हो, जैसा कि विश्वविद्यालय द्वारा निर्धारित किया गया है। यानी रेगुलर बेस पर आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट की हो 60% या इससे अधिक अंकों के साथ में। इसमें जो है आयु सीमा में छूट तो रहेगी ही एस सी एस टी कैटेगरी को। 18 से लेकर 28 वर्ष तक के कैंडिडेट सहायक राजभाषा के लिए यहाँ पर योग्य रहेंगे। सातवें वेतन आयोग के अनुसार वेतन मैट्रिक्स का स्तर यानी लेवल 4 के अकॉर्डिंग सैलरी आपकी जो है ये रहने वाली है। मूल वेतन बेसिक पे प्लस डीए 38,250 रहेगा, ठीक है। साथ में जो है कंप्यूटर पर हिंदी टाइपिंग 25 वर्ड पर मिनट की दर से होनी चाहिए। कंप्यूटर चलाना आपको आए, है ना, अंग्रेजी टाइपराइटर का ज्ञान हो। बस ये चीज़ें तो आजकल कैंडिडेट्स के पास रहती ही हैं, कंप्यूटर चलाना सभी को आता ही है। तो ये सहायक राजभाषा का पद है। अब दूसरा पद देख लेते हैं कि दूसरा पद जहां पर आवेदन कर पाएंगे तो वैज्ञानिक सहायक साइंटिस्ट साइंटिफिक असिस्टेंट का जो पद है इसमें 18 से लेकर 35 वर्ष तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। सेवन्थ पे कमीशन के अकॉर्डिंग ही सैलरी रहेगी। मूल वेतन ही जो है केवल 67,350 है।
इसमें क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है, तो इसमें जो है बीएससी वाले अप्लाई कर सकते हैं। बीएससी फर्स्ट डिवीज़न से आपने क्वालिफाई की हो, बस इतना ही, और कुछ भी नहीं मांगा गया है। केवल इसमें बीएससी आपकी फर्स्ट डिवीज़न के साथ आपने किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान या यूनिवर्सिटी से कंप्लीट कर रखी हो, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छी जो है वैकेंसी है, एज भी काफ़ी अच्छी है दी गई है, इसमें सैलरी भी काफ़ी अच्छी है और क्वालिफिकेशन भी ज़्यादा हायर नहीं मांगी गई है, तो इसमें ज़रूर अप्लाई करें। मुझे लगता है कि जहाँ पर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ये क्वालिफिकेशन तो उनके पास है, है ही, तो अप्लाई कर सकते हैं। तकनीकी सहायक का जो पद है इसमें भी एज लिमिट 18 से 35 वर्ष है। आयु सीमा में छूट रहेगी, वो मैं आपको अभी दिखा दूंगी। तकनीकी सहायक सातवें वेतन आयोग के अनुसार जो है यहाँ पर लेवल सेवन के अकॉर्डिंग सैलरी रहेगी। इसमें भी सैलरी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी है, sixty seven thousand three hundred fifty. Central government की वैकेंसी है ये। अब सिलेक्शन जो है कैसे रहेगा, तो सहायक राजभाषा के लिए जो है रिटन टेस्ट और स्किल टेस्ट होगा। वैज्ञानिक सहायक के लिए भी जो है स्किल टेस्ट और रिटन टेस्ट, इसी तरीके से तकनीकी सहायक के लिए। तो इन तीन पदों को ही जो हमने डिस्कस किया है। मुझे लगा कि बहुत सारे कैंडिडेट, बहुत सारे सब्सक्राइबर मेरे ऐसे हैं जिन्होंने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है या फिर जो है टेक्निकल असिस्टेंट में उनके पास कोई भी डिप्लोमा डिग्री है, यहाँ पर जो है केवल बीएससी वाले अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, यहाँ पर ग्रेजुएशन वाले अप्लाई कर सकते हैं। तो इनमें ज़्यादा हायर क्वालिफिकेशन नहीं मांगी गई, बाकी में सब में जो है हायर क्वालिफिकेशन है। तो सिलेक्शन प्रोसेस जो है और डिटेल में जो है इन्होंने सिलेबस भी जो है नीचे डिस्कस किया है, वो आप देख सकते हैं। पंद्रह से छब्बीस के लिए जो पद कोड है तो उसमें केवल सौ रुपये आपकी फ़ीस रहेगी। बाकी आप यहाँ देखें कि शुरुआत में सभी अभ्यर्थियों को प्रोसेसिंग शुल्क के रूप में प्रति आवेदन समान रूप से पाँच सौ रुपये का भुगतान करना होगा, लेकिन ये वापस हो जाएगा आपको जब रिटर्न टेस्ट के लिए आप उपस्थित होंगे तो आपको जो है ये फाइव हंड्रेड रुपीज़ वापस कर दिए जाएंगे, ठीक है। तो एप्लीकेशन फ़ीस जो है वो आप हंड्रेड रुपीज़ ही समझेंगे। पद कोड एक से चौदह के लिए टू फिफ्टी रुपीज़ जो है इसमें फ़ीस है और इसमें भी जो है सेवन फिफ्टी आप लोगों को प्रोसेसिंग शुल्क देना होगा, ये आपको वापस मिल जाएगा। कैसे आवेदन करना है तो ये पूरा प्रोसेस यहाँ दिया गया है। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दिया जाएगा। आयु सीमा आप देखें, यहाँ पर आयु सीमा जो है अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों को ऊपरी आयु सीमा में पाँच वर्ष की छूट और अनुसूचित पिछड़ा वर्ग को तीन वर्ष की छूट है। और जो भी भूतपूर्व सैनिक हैं, पीडब्ल्यूडी हैं, केंद्र सरकारी कर्मचारी हैं, विधवा, तलाकशुदा महिला एवं कानूनी तौर पर अपने पति से अलग हुई महिला हैं जिसने पुनर्विवाह न किया हो, भारत सरकार के आदेशानुसार आयु में छूट होगी। वेतन तो आपको बता ही दिया है, अन्य भत्ते भी जो हैं आपको यहाँ पर मिलेंगे, जैसे परिवहन भत्ता है, ठीक है, सीमित आवासीय सुविधा है, छुट्टी यात्रा रियायत है, समूह बीमा है, नियुक्त कर्मचारियों को नई पेंशन योजना में शामिल किया जाएगा, तो ये आपके लिए और भी अच्छा रहता है। अब देख लेते हैं कैसे जो है नोटिफिकेशन आप देखेंगे, कैसे आवेदन करेंगे। तो यहाँ पर रिक्रूटमेंट नोटिस है और इसमें जो है यहाँ पर पहले 9 अक्टूबर लास्ट डेट थी, लेकिन अब जो है 23 अक्टूबर 2024 तक आप आवेदन कर सकते हैं। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि 9 अक्टूबर नज़र आएगी, लेकिन ये बढ़ा दी गई है, तो ध्यान रखना है। इस पर देखकर जो आप ये ना सोचें कि लास्ट डेट निकल गई है, ठीक है। अभी जो है आप लोग आवेदन कर सकते हैं। एडवर्टीज़मेंट देखने के लिए आप लोगों को यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप देखें पहले जो है डेट 9 अक्टूबर 2024 थी, इसको बढ़ा दिया गया है 23 अक्टूबर 2024, ठीक है। जो भी कैंडिडेट आवेदन करने के इच्छुक होंगे तो उनको यहाँ पर लिंक जो है इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दिया जाएगा। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.